दोस्तों नमस्कार, यह है Margdarshan For Civil Services, मैं अनुराग चौधरी। दोस्तों आज की वीडियो में हम देखेंगे सरकार के अंग का तीसरा वीडियो यानी कि न्यायपालिका। सरकार के अंग का दो वीडियो हम लोग देख चुके हैं, एक व्यवस्थापिका और दूसरा कार्यपालिका। आज की वीडियो में हम देखेंगे न्यायपालिका के प्रमुख कार्य कौन-कौन से हैं, न्यायपालिका का महत्व क्या है और स्वतंत्र और निष्पक्ष न्यायपालिका की आवश्यकता क्यों पड़ती है। तो आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो, सरकार के अंग का ये महत्वपूर्ण वीडियो, न्यायपालिका, इसके प्रमुख कार्य, महत्व और स्वतंत्र न्यायपालिका की अस-, अ, जो आवश्यकता है और महत्व क्यों है। न्यायपालिका शासन के तीनों अंगों में से न्यायपालिका वह अंग है जो कानून की व्याख्या करता है। न्यायपालिका सरकार के अंग में तीन अंग हैं, व्यवस्थापिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका। तो व्यवस्थापिका कानूनों का निर्माण करती है, कार्यपालिका कानूनों को लागू करती है और जो न्यायपालिका है वो जो न्याय का पालन कर, करवाती है और पालन नहीं करने वालों के लिए दंड की व्यवस्था करती है। इसके अलावा जो महत्वपूर्ण कार्य है कानून की व्याख्या करना, जो कानून बनते हैं उसकी व्याख्या करना। तो शासन के तीनों अंगों में से न्यायपालिका वह अंग है जो कानून की व्याख्या करता है। न्यायपालिका कानून में अंतर्निहित अर्थ को समझाने का भी कार्य करता है। कानून में अंतर्निहित अर्थ जो समझ में नहीं आते हैं, व्याख्या करके उनको समझाने का कार्य न्यायपालिका करता है। जो लोग कानून का उल्लंघन करते हैं उनको विधिसम्मत दंड निर्धारण करना भी न्यायपालिका का ही कार्य है। न्यायपालिका ही वह सक्षम अंग है जो कानून की वैधता, सार्थकता और उपादेयता के आधार पर वाद और विवादों का निस्तारण करता है। इस संबंध में प्रसिद्ध न्याय विचारक या न्यायशास्त्री रोले का कथन है कि प्रत्येक संगठित सरकार में उसके अधिकारों को निश्चित करने, अपराधियों को दंड देने, न्याय का पालन करने और अबोध व्यक्तियों को हानि और भ्रष्टाचार से बचाने के लिए एक न्याय विभाग होना चाहिए। तो न्याय विभाग का महत्व बहुत है और न्यायपालिका भी बहुत महत्वपूर्ण है। अब आइए देखते हैं न्यायपालिका का महत्व क्या है। न्यायपालिका का महत्व, यद्यपि सरकार के तीनों अंगों का अपना अपना महत्व है, सरकार के जो तीन अंग हैं उनका, उन सभी का अपना अपना महत्व है, लेकिन न्यायपालिका किसी अच्छी सरकार की कसौटी है। न्यायपालिका, कोई भी अच्छी सरकार अगर जो मानी पूछी जाएगी या अच्छी सरकार की व्याख्या की जाए तो वहाँ पे न्यायपालिका सम जो है स्वतंत्र होनी चाहिए, निष्पक्ष होनी चाहिए और कार्यकुशल होनी चाहिए। तो न्यायपालिका किसी अच्छी सरकार की कसौटी है। गार्नर का कहना है कि अच्छी न्यायपालिका के बिना किसी सभ्य समाज की कल्पना नहीं की जा सकती है। कोई भी समाज बिना विधानमंडल के रह सकता है, परंतु किसी ऐसे राज्य की कल्पना नहीं की जा सकती है जिसमें न्यायपालिका की कोई व्यवस्था न हो। सरकार की जो परख है इसी बात से होती है कि उसकी न्यायपालिका कितनी निष्पक्ष है, कितनी कुशल है और किस हद तक स्वतंत्र है। किसी और चीज़ का नागरिक सुरक्षा और हितों के ऊपर उतना प्रभाव नहीं पड़ता है जितना उसके इस ज्ञान से कि वह एक निश्चित और निष्पक्ष न्याय शासन पर निर्भर रह सकता है। तो जो हमने देखा कि किसी सरकार में न्यायपालिका ही कार्यपालिका तथा व्यवस्थापिका को मर्यादित करने और उन्हें अपने कर्तव्य और सीमाओं का ज्ञान भी कराती है। महत्वपूर्ण है क्योंकि व्यवस्थापिका और कार्यपालिका अगर जो कभी मनमानेपन और अलग तरह के या मनमानेपूर्ण कानूनों का निर्माण करते हैं तो न्यायपालिका उन्हें उनके कर्तव्य और सीमाओं का ज्ञान कराती है और उसे नियंत्रण में रखती है। संविधान में लिखित नागरिकों के मौलिक अधिकारों की गारंटी भी न्यायपालिका ही देती है। संविधान में नागरिकों के मौलिक अधिकारों का उल्लेख होता है, लेकिन उसकी वास्तविक रक्षा की गारंटी न्यायपालिका ही देती है। संघात्मक शासन व्यवस्था में न्यायपालिका का और भी महत्व स्थान हो जाता है, क्योंकि संविधान में केंद्र और राज्यों के अधिकारों का स्पष्ट बंटवारा होता है, लेकिन जब कभी केंद्र और राज्यों में विवाद उठता है तो न्यायपालिका ही उसका उचित समाधान करती है। कानूनों के पुनरावलोकन या पुनर्विलोकन की आवश्यकता होती है, यह कार्य भी न्यायपालिका का है। इसलिए एक स्वतंत्र और निर्भीक और निष्पक्ष न्यायपालिका शासन की सबसे महत्वपूर्ण आवश्यकता है। किसी भी देश की विधायिका और कार्यपालिका कितनी भी अच्छी क्यों न हो, लेकिन स्वतंत्र और निष्पक्ष न्यायपालिका न हो तो उस देश के संविधान का अधिक मूल्य नहीं रह जाता है। स्वतंत्र और निष्पक्ष न्यायपालिका के बिना किसी सभ्य समाज या संगठन की कल्पना नहीं की जा सकती है। इस कथन को कहने वाले हैं गार्नर। गार्नर कहते हैं कि एक निष्पक्ष एवं स्वतंत्र न्याय विभाग या न्यायपालिका के बिना किसी सभ्य संगठन या जो समाज है उसकी कल्पना नहीं की जा सकती है। अब आइए देख लेते हैं न्यायपालिका के कार्य। महत्वपूर्ण है न्यायपालिका के कार्य कौन-कौन से हैं। पहला कार्य है कानून की व्याख्या करना। कानून का निर्माण व्यवस्थापिका करती है, हम सभी जानते हैं। व्यवस्थापिका के सदस्य राजनीतिज्ञ यानी पॉलिटिशियन होते हैं, कानून के कुशल पंडित नहीं होते हैं, इसलिए कानून में अनेक भ्रांतियां हो जाती हैं, कई प्रकार की अस्पष्टताएं होती हैं, कई दोष रह जाते हैं, कई बातों पे कानून मौन भी रह जाता है। यह न्यायपालिका का कार्य है कि वह कानून की व्याख्या करे और भ्रांतियों को दूर करे और कानून के शब्दों का स्पष्टीकरण करे। तो कानून में जो निहित भ्रांतियां हैं, दोष हैं और कमियां हैं, उनको स्पष्ट करना और उनकी व्याख्या करने का कार्य न्यायपालिका का महत्वपूर्ण कार्य है।
दूसरा है वादों का निर्णय, तो डिसीजन ऑफ केसेज। व्यक्ति और व्यक्ति तथा राज्य के बीच प्राय विवाद उठते हैं। यह न्यायपालिका का कार्य है कि वह विधि सम्मत निर्णय दे। वह दीवानी, फौजदारी एवं माल संबंधी सभी प्रकार के झगड़ों का निर्णय करती है। स्मरणीय है कि न्यायालयों को ऐसे मामलों में कानूनों की अच्छाई बुराई से कोई संबंध नहीं होता है। उनका कार्य आए हुए मामलों का वर्तमान कानून के अनुसार निर्णय करना होता है। तीसरा कार्य देखते हैं न्यायपालिका का, दंड का निर्धारण। तो वह व्यक्ति जो कानून का उल्लंघन करते हैं और कानून के विरुद्ध आचरण करते हैं, उन्हें कानून के तहत दंड निर्धारित करना और उन्हें दंड देने की व्यवस्था करना न्यायालय का कार्य है। तो ये महत्वपूर्ण कार्य जो हैं, कानून की व्याख्या करना, वादों का निर्णय करना, दंड का निर्धारण करना। इसके अलावा जो चौथा कार्य है न्यायपालिका का, वो यह है मौलिक अधिकारों की रक्षा करना, सेफगार्ड ऑफ फंडामेंटल राइट्स। संविधान में, सभी संविधानों में मौलिक अधिकारों का उल्लेख किया जाता है, लेकिन कभी-कभी कार्यपालिका के द्वारा नागरिकों के मौलिक अधिकारों का अतिक्रमण होने लगता है। ऐसी दशा में न्यायपालिका ही नागरिकों के मौलिक अधिकारों की रक्षा करती है। पांचवा कार्य देखिए, केस लॉ का निर्माण। कभी-कभी न्यायालय में ऐसे विवाद आ जाते हैं जिस संबंध में कानून या तो अपर्याप्त होता है, अस्पष्ट होता है या तो मौन होता है। ऐसी स्थिति में जो न्यायाधीश होता है वो अपने विवेक के आधार पर विवादों का निर्णय करते हैं। ऐसे निर्णय नज़ीर बन जाते हैं और अन्य न्यायालय भी ऐसे विवादों में उस निर्णय को आधार मानकर निर्णय देते हैं। ये निर्णय नियम का रूप ले लेते हैं, इन्हें केस लाज कहा जाता है। तो न्यायपालिका किसी ऐसे मामलों पे भी निर्णय दे देती है जो न्यायाधीश के पूर्णतया उसके विवेक पे आधार, विवेक के आधार पर निर्धारित होते हैं और उस निर्णय को नज़ीर के रूप में अन्य न्यायालय भी प्रयोग करते हैं, तो उसे केस लाज कहा जाता है। छठा महत्वपूर्ण कार्य है घोषणात्मक निर्णय। तो कभी-कभी व्यवस्थापिका के द्वारा कुछ ऐसे कानून बन जाते हैं जो पहले के कानूनों के विरुद्ध होते हैं और अस्पष्ट होते हैं। ऐसे नियमों के संबंध में भी न्यायालय को घोषणात्मक निर्णय देने का अधिकार होता है कि वो घोषित करे कि जो कानून नहीं समसामयिक परिस्थितियों के अनुसार सटीक है उसको या तो बाहर कर दिया जाए या उसकी प्रासंगिकता समाप्त कर दी जाए। तो घोषणात्मक प्रकार के निर्णय भी न्यायपालिका का कार्य है। सातवां कार्य है संविधान का संरक्षण। न्यायपालिका का बहुत ही महत्वपूर्ण कार्य है क्योंकि जो संविधान के संरक्षक का कार्य करती है वो न्यायपालिका ही है। जब कोई ऐसे नियम बनते हैं जो संविधान के विरुद्ध होते हैं या असंवैधानिक होते हैं तो न्यायालय ऐसे कानूनों को असंवैधानिक घोषित करती है। इस प्रकार संविधान की मर्यादा की रक्षा करना और संविधान की शुद्धता को बनाए रखना न्यायपालिका का कार्य है। न्यायपालिका की शुचिता और उसके सुरक्षा की गारंटी जो है वो न्यायपालिका के द्वारा दी जाती है।
आठवां देखिए, आठवां जो कार्य है न्यायपालिका का, परामर्श संबंधी कार्य। तो सलाह और परामर्श संबंधी कार्य भी न्यायपालिका करती है। कई राज्यों में ऐसी व्यवस्था है कि न्यायालय कुछ विशेष विषयों पे सर्वोच्च कार्यपालिका अधिकारी या राष्ट्राध्यक्ष को कानूनी सलाह दे। उदाहरण के लिए देखा जा सकता है कि भारत में जो राष्ट्रपति होता है वो उच्चतम न्यायालय से किन्हीं ऐसे मामले पे परामर्श लेता है, या इंग्लैंड में सरकार प्रीवी काउंसिल की न्याय समिति से परामर्श लेती है। अब आइए देखते हैं अन्य कार्य। तो न्यायपालिका के अन्य कुछ विविध कार्य भी हैं। इन सब कार्यों के अतिरिक्त जो हमने ऊपर देखा, जो कानूनों की व्याख्या करना, मौलिक अधिकारों की रक्षा करना, दंड की व्यवस्था और निर्धारण, घोषणात्मक निर्णय, संविधान का संरक्षण, इनके अलावा भी न्यायपालिका को अनेक प्रकार के कार्य करने पड़ते हैं, जैसे प्रतिबंधात्मक आदेश जारी करना, विवाद की स्वीकृति, इसके अलावा नागरिकता नागरिकता प्रदान करना, वसीयत की अनुमति, न्यायिक पुनरावलोकन आदि के कार्य। सार्वजनिक संपत्तियों के जो ट्रस्टी हैं उनकी नियुक्ति का कार्य, वसीयतनामों का पंजीकरण करना तथा ऐसे मृत व्यक्तियों की संपत्ति का प्रबंध करना जिनका कोई उत्तराधिकारी न हो। न्यायालय इन सभी कार्यों पर किए जाने से रोक लगाते हैं जो आपराधिक और समाज के लिए हितकर नहीं होते हैं। तो न्यायालय के बहुत ही विविधतापूर्ण कार्य हैं। उसमें न्यायिक निर्णयों की व्याख्या करना, जो संविधान है उसकी व्याख्या करना, नियमों को इस तरह से व्याख्यायित करना कि आम नागरिकों के अधिकारों का हनन न होने पाए, मौलिक अधिकारों की सुरक्षा की गारंटी, इसके अलावा जो संविधान है उसके संरक्षण का कार्य न्यायपालिका करता है। अब आइए देख लेते हैं स्वतंत्र न्यायपालिका क्या है और स्वतंत्र न्यायपालिका की आवश्यकता क्यों पड़ती है। स्वतंत्र न्यायपालिका यानी कि Independent Judiciary क्या है। तो निष्पक्ष और निर्भीक न्याय के लिए जरूरी होता है कि न्यायपालिका को पूर्ण स्वतंत्रता मिले। निष्पक्षता और निर्भीक न्याय के लिए न्यायपालिका की स्वतंत्रता बहुत ही आवश्यक है। और यदि न्यायपालिका पर कार्यपालिका या व्यवस्थापिका का नियंत्रण होगा तो न्यायपालिका उचित निर्णय नहीं दे पाएगा। इस संबंध में गार्नर का कहना है कि यदि न्यायाधीशों में प्रतिभा, सत्यता और निर्णय के स्वतंत्रता का अभाव हो तो जिस ऊंचे उद्देश्य के लिए इसका निर्माण किया गया हो वो पूरा नहीं हो सकता है। न्यायपालिका यदि स्वतंत्र नहीं होगी तो नागरिकों की स्वतंत्रता की गारंटी नहीं दी जा सकती है। नागरिकों की स्वतंत्रता संकट में पड़ जाएगी। संपूर्ण शासन व्यवस्था से उनका विकास उठ जाता है। और एक तरह से देखा जाए तो स्वतंत्र न्यायपालिका ही लोकतंत्र रूपी भवन की आधारशिला है। लोकतंत्र का जो भवन है, लोकतंत्र रूपी भवन है, इसका जो आधार है वो न्यायपालिका ही तैयार करती है। इसलिए लोकतांत्रिक देशों में न्यायपालिका की स्वतंत्रता को बनाए रखने की पूरी व्यवस्था की जाती है ताकि न्यायपालिका स्वतंत्र रहे और वो किसी के दबाव में आकर अपने निर्णय न दे।
अब आइए जान लेते हैं कि स्वतंत्र न्यायपालिका की आवश्यकता क्यों पड़ती है। स्वतंत्र न्यायपालिका क्या है हमने देख लिया, उस पर व्यवस्थापिका या कार्यपालिका का नियंत्रण या दबाव नहीं होना चाहिए। तो स्वतंत्र न्यायपालिका की आवश्यकता क्यों होती है? स्वतंत्र न्यायपालिका की आवश्यकता इसलिए है क्योंकि स्वतंत्र न्यायपालिका के कुछ महत्वपूर्ण लाभ भी होते हैं। तो उसमें पहला लाभ ये है निष्पक्ष न्याय। यदि न्यायपालिका स्वतंत्र होगी तो निष्पक्ष निर्णय दिए जा सकते हैं। यदि न्यायपालिका पे व्यवस्थापिका या कार्यपालिका का दबाव होगा तो न्यायाधीश निर्भीकतापूर्वक निष्पक्ष निर्णय नहीं दे पाएंगे। इससे न्याय की शुचिता और पवित्रता खंडित होगी और नागरिकों में उसके प्रति श्रद्धा और आस्था नहीं रहेगी। दूसरा महत्व या लाभ है नागरिकों के अधिकारों की रक्षा। तो नागरिकों के मूल अधिकारों की रक्षा स्वतंत्र न्यायपालिका ही कर सकती है। यदि न्यायपालिका कार्यपालिका के अधीन हो और कार्यपालिका के इच्छानुसार कार्य करे तो नागरिकों के अधिकार कार्यपालिका की मर्जी पर निर्भर करेंगे। इसके अलावा एक महत्व या लाभ ये है कि संविधान की रक्षा। राजनेता और राजनीतिक दल अपने निहित स्वार्थों के कारण संविधान में छेड़छाड़ करते रहते हैं और संविधान में अपने हितों के अनुकूल संशोधन करने की चेष्टा करते हैं जिससे उनका हित लाभ हो। यदि सरकार उनके दल की बन गई तो उन्हें इसकी सुविधा मिल जाती है। न्यायालय ऐसी स्थिति में संविधान के पवित्रता और गरिमा को बनाए रख सकती है, लेकिन न्यायालय ऐसा तभी कर सकता है जब वह स्वतंत्र है, स्वतंत्र हो। इसलिए भी संविधान या न्यायपालिका के स्वतंत्रता की जरूरत है। लोकतंत्र की रक्षा, तो लोकतंत्र में दलगत राजनीति का प्रभुत्व होता है। सरकारें राजनीतिक दलों के बहुमत के आधार पर बदलती रहती हैं। राजनीति के कुशल खिलाड़ी अनेक ऐसे प्रयास करते हैं जिससे उनकी स्थिति सुदृढ़ हो। इसके लिए वे लोकतंत्र के सिद्धांतों को ताक पर रखकर अपनी स्थिति मजबूत करना चाहते हैं। ऐसी दशा में एक स्वतंत्र न्यायपालिका ही लोकतांत्रिक सिद्धांतों को बनाए रखने में सक्षम हो सकती है। न्यायपालिका का अन्य महत्वपूर्ण लाभ है व्यवस्थापिका तथा कार्यपालिका में संतुलन। यदि न्यायपालिका हमारी स्वतंत्र होगी तो वो पूरी निष्ठा और ईमानदारी से अपने कार्य कर सकेगी। इसके अलावा व्यवस्थापिका और कार्यपालिका के शक्तियों पर केवल न्यायपालिका ही नियंत्रण लगा सकती है, लेकिन ऐसा तभी हो सकता है जब न्यायपालिका स्वतंत्र हो। न्यायपालिका एक ओर कार्यपालिका को भ्रष्ट होने से रोकती है तो दूसरी ओर व्यवस्थापिका को भी निरंकुश नहीं होने देती है। इन सब कारणों से ये जरूरी है कि न्यायपालिका कार्यपालिका और व्यवस्थापिका से स्वतंत्र हो। जहाँ लोकतंत्र नहीं है वहाँ न्याय कार्यपालिका में ही निहित होता है, इसलिए ऐसी व्यवस्था में स्वतंत्र और निष्पक्ष न्याय संभव नहीं हो पाता है। तो इसलिए जरूरी है ये कारण हमने देख लिए कि क्यों स्वतंत्र न्यायपालिका की आवश्यकता पड़ती है और इसके लाभ क्या-क्या हैं। अब आइए देख लेते हैं न्यायपालिका के स्वतंत्रता की दशाएं क्या-क्या हैं। वो कौन सी दशाएं हैं या कौन सी परिस्थितियां हैं जिसमें न्यायपालिका की स्वतंत्रता को बनाए रखा जा सकता है, ये जानना बहुत ही आवश्यक है। वह कौन से उपाय हैं जिनके द्वारा न्यायपालिका की स्वतंत्रता कायम रह सकती है। इस संबंध में विभिन्न विद्वानों ने अपने अपने विचार व्यक्त किए हैं। कुछ उपायों के बारे में हम यहाँ देखेंगे तो उसमें पहला है न्यायाधीशों की नियुक्ति। तो सामान्यतः न्यायाधीशों की नियुक्ति तीन प्रकार से संभव हो सकती है। पहला, कार्यपालिका द्वारा नियुक्ति। तो अधिकांश देशों में न्यायाधीशों की नियुक्ति कार्यपालिका के द्वारा ही होती है। यद्यपि यह शक्ति पृथक्करण सिद्धांत के अनुकूल नहीं है, उसके विरुद्ध है, लेकिन व्यवहार में देखा जाए तो यही पद्धति सफल है। न्यायाधीशों की नियुक्ति के संबंध में कार्यपालिका पर कुछ प्रतिबंध और सीमाएं निर्धारित की जा सकती हैं, जिसके अंतर्गत कार्यपालिका न्यायाधीशों की नियुक्ति करे। दूसरा है जनता के द्वारा निर्वाचन। तो शक्ति पृथक्करण के आधार पर कुछ लोगों का तर्क ये है कि न्यायाधीशों को जनता के द्वारा निर्वाचित होना चाहिए। फ्रांस में इसका प्रयोग भी किया गया था। स्विट्जरलैंड के कुछ कैंटन और अमेरिका के कुछ राज्यों में यह प्रथा अब भी है, लेकिन यह पद्धति उतनी सफल नहीं है और दोषपूर्ण है, क्योंकि यदि जनता द्वारा निर्वाचन की पद्धति अपनाई जाएगी तो न्यायाधीशों का पद राजनीतिक पद बन जाएगा और ऐसी दशा में अयोग्य और पक्षपाती भ्रष्ट व्यक्ति न्यायाधीशों के पद पर नियुक्त होंगे और वो अपने हित और लाभ के लिए न्याय तो नहीं करेंगे। वो न्यायाधीशों की नियुक्ति की पद्धतियों में जनता के द्वारा निर्वाचन की पद्धति बहुत ही खराब है। तीसरी पद्धति क्या हो सकती है? व्यवस्थापिका द्वारा निर्वाचन। तो रूस में और उसके राज्यों में सर्वोच्च न्यायाधीशों की नियुक्ति व्यवस्थापिका द्वारा होती है। इस पद्धति में वे सभी दोष हैं जो जनता द्वारा निर्वाचन के दोष हैं, क्योंकि न्यायाधीशों की नियुक्ति योग्यता के आधार पर होनी चाहिए, न कि निर्वाचन के आधार पर। इससे स्पष्ट होता है दोस्तों कि न्यायाधीशों की नियुक्ति इस प्रकार से होनी चाहिए कि इसके लिए वे व्यवस्थापिका या कार्यपालिका के प्रति कृतज्ञ न हो, न ही उनका भविष्य उनकी कृपा और दया पे निर्भर हो। इसके अतिरिक्त न्यायाधीशों के पदों पर ऐसे व्यक्तियों को नियुक्त किया जाना चाहिए जो कानूनों के जानकार हों। इसके अलावा उनका चरित्र उच्च हो, भावावेश से मुक्त हो, राजनीतिक, सामाजिक, आर्थिक और सांप्रदायिक दलों और आंदोलनों से उनका व्यक्तिगत संबंध और लगाव न हो। तो हमने देख लिया न्यायाधीशों की नियुक्ति, इस इस प्रक्रिया कौन सी प्रक्रिया अपनाई जा सकती है ताकि न्यायपालिका की स्वतंत्रता की स्थिति बनी रहे। दूसरा है पद की सुरक्षा। तो पद की सुरक्षा महत्वपूर्ण है क्योंकि न्यायाधीशों के पद की सुरक्षा बहुत ही महत्वपूर्ण शर्त है। कोई न्यायाधीश तभी तक अपने को स्वतंत्र अनुभव कर सकता है जब तक वह निश्चिंत हो कि उसका पद सुरक्षित है। यदि उसके पद की सुरक्षा की कोई गारंटी नहीं है तो न्यायाधीश स्वतंत्र और निष्पक्ष निर्णय नहीं दे सकता है।
तीसरा है सेवा की लंबी अवधि। तो न्यायाधीशों के सेवा की लंबी अवधि होनी चाहिए। सेवा की लंबी अवधि के कारण न्यायाधीश राजनीतिक परिवर्तनों और बदलती हुई सरकारों के प्रभाव से मुक्त रहता है और ईमानदारी के साथ निष्पक्ष न्याय कर सकता है। चौथा है पर्याप्त वेतन। तो न्यायाधीशों को इतना पर्याप्त वेतन दिया जाना चाहिए कि वह अतिरिक्त धन के लालच में न पड़े। यदि न्यायाधीश आर्थिक कठिनाइयों के बीच रहेगा तो उससे ईमानदारी की आशा नहीं की जा सकती है। ब्राइस कहते हैं कि न्यायाधीश की ईमानदारी और स्वतंत्रता इस बात पर निर्भर करती है कि उसके पद के भविष्य में उन्नति की क्या संभावनाएं हैं। एक कम वेतन वाला न्यायाधीश अनुचित लाभ के अवसरों की ओर आकर्षित होगा। पांचवा है कार्यपालिका से पृथकता। तो न्यायपालिका को कार्यपालिका से अलग ही रखा जाना चाहिए। न्यायपालिका और कार्यपालिका में जितना संबंध होगा उतना ही न्यायपालिका के स्वतंत्र होने में बाधा या रुकावट आएगी। इसके अलावा अवकाश के बाद वकालत पर प्रतिबंध। तो न्यायाधीशों को अवकाश के बाद वकालत करने पर प्रतिबंध होना चाहिए, है भी। इससे न्यायाधीश के पद की गरिमा बनी रहती है और न्यायाधीश जब तक पद पर बना रहता है तब तक वह अनुभव करता है कि उसके पद की एक मर्यादा है जो सामान्य जनता से ऊपर है। तो दोस्तों, इसमें हमने देख लिया न्यायपालिका के स्वतंत्रता की दशाएं क्या-क्या हो सकती हैं। ये सभी दशाएं न्यायपालिका की स्वतंत्रता के लिए आवश्यक हैं। निष्पक्ष और स्वतंत्र न्यायपालिका लोकतंत्र का प्राण है। बिना न्यायपालिका के स्वतंत्रता के अधिकार और व्यक्तियों के अधिकार, व्यक्तित्व के विकास के सभी प्रयास अधूरे ही रहेंगे। इस प्रकार से देखा जाए तो न्यायपालिका न्याय और समताशील और सभ्य समाज के निर्माण में सहायक है और समाज के विकास का वाहक भी है। तो दोस्तों, इस वीडियो में हमने देखा संपूर्ण रूप से सरकार के अंग में न्यायपालिका क्या है, न्यायपालिका के प्रमुख कार्य क्या हैं, इसके महत्व क्या हैं और स्वतंत्र और निष्पक्ष न्यायपालिका के लाभ क्या हैं और किस तरीके से हम स्वतंत्र और निष्पक्ष न्यायपालिका की स्थापना कर सकते हैं। इसके बारे में हमने संपूर्ण रूप से जानकारी प्राप्त की है इस वीडियो में। इसका pdf आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए लिंक से डाउनलोड कर सकते हैं। मैं वहां पे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक दे दूंगा। आगे किस विषय पे आप वीडियो चाहते हैं हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो आपको कैसा लगा, अगर आपको अच्छा लगा हो तो लाइक करें, शेयर करें और अपने दोस्तों से बताएं और इस चैनल को सब्सक्राइब भी करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। नमस्कार।